मैं ब्रजेश पांडे आप सबका अपने YouTube channel पे स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं, जिसका मकसद है आप लोगों को titration यानी वॉल्यूमेट्रिक titration में कौन कौन सी कैलकुलेशंस होती हैं, किस टाइप से हम solution बनाते हैं, वो सब मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। जैसे कि आप CBSE में +2 और +1 दोनों में ये एक्सपेरिमेंट करते हैं। To prepare the standard solution of Mohr salt M/10 strength and determine the concentration of given KMnO4 solution in gram per liter, that is the strength of KMnO4. +1 में क्या आ जाता है, मोलारिटी की जगह नॉर्मेलिटी इस्तेमाल करते हैं, मगर स्टाइल जो रहेगा वो सेम रहेगा। कैसे करते हैं KMnO4 की titration, चलो डिटेल में स्टडी करते हैं। एंड तक मेरे साथ जुड़े रहें, तब आपको बड़े अच्छे तरह समझ आएगा कि लैब में हम कैसे solution बनाते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं मोहर साल्ट की। तो मोहर साल्ट का फार्मूला आप सब स्टूडेंट्स को पता है क्या होता है, अमोनियम सल्फेट, फेरस सल्फेट, 6H2O। मगर जब हम इसकी KMnO4 के साथ titration करते हैं तो बेसिकली जो इसका फेरस सल्फेट है केवल यही रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, अमोनियम सल्फेट और वाटर एज it is पड़े रहते हैं, तो फेरस सल्फेट कन्वर्ट हो जाता है फेरिक सल्फेट के अंदर। चलो उसकी बात करेंगे। अगर मैं इसकी मोलिकुलर वेट की बात करूं तो इसका मोलिकुलर वेट होता है 392 ग्राम पर मोल। अब मोलिकुलर मास कैसे निकालते हैं, आपको मैंने इसके ऊपर भी लेक्चर दे रखा है, आप वीडियो में लिंक में देख सकते हैं कि कैसे मोलिकुलर मास निकालते हैं। मोलिकुलर मास आ गया 392 ग्राम पर मोल। अब मुझे क्या करना है, मोलैरिटी देखा, यहां देखा है M/10 strength का आपको मोहर साल्ट दिया है। सपोज करिए आप लैब में गए और टीचर आपको कहता है कि भाई ऐसा कर 1 M/10 Mohr salt solution बना के ले आ। वैसे तो जनरल लैब अटेंडेंट आपको बना के देता है, मगर आपको टीचर ने कह दिया आप बना के लाओ, तो कैसे बनाओगे? तो क्या करते हैं, कैसे solution बनाते हैं, बिल्कुल सिंपल सी टेक्निक बता रहा हूं। मोलैरिटी आप सबको पता है, मोलैरिटी का फार्मूला क्या होता है, weight upon molecular weight into 1000 upon volume in ml। अब मान लो मैंने आपको कहा कि 1 litre M/10 Mohr salt solution बना के लाओ, तो इसका मतलब मोलैरिटी मैंने आपको कितनी बता दी, 1/10। मुझे वेट ऑफ सोल्यूट निकालना है कि मुझे कितना मोहर साल्ट ऐड करना पड़ेगा 1 लीटर पानी के अंदर। तो मोलिकुलर वेट मुझे पता है 392, 1000। हम आपको जो टीचर जो ऑर्डर करेगा वो कहेगा 1 लीटर बना के लाओ, तो यहाँ पे आप 1000 ml ले लोगे। वो कह रहा है 250 ml में बना के लाओ, तो यहाँ पे 250 ले लो। कह रहा है 5 लीटर solution बना दो, तो आप यहाँ पे 5000 ले लो, क्योंकि हम ml में डाटा ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैं 1 लीटर की बात कर रहा हूं तो हमने ले लिया 1000, तो इससे ये कट गया और आपके पास वेट ऑफ मोहर साल्ट कितना आ गया, Weight of Mohr salt कितना आ गया स्टूडेंट? 39.2 ग्राम। इसका मतलब कि अगर मैं 39.2 ग्राम मोहर साल्ट को 1 लीटर पानी के अंदर डिसोल्व कर देता हूं तो मुझे 1/10 molar Mohr salt solution बन जाएगा। अब ये तो मैंने आपको बताया कि मोहर साल्ट का सॉल्यूशन आप खुद कैसे बनाएंगे। अब उसके बाद क्या है कि मुझे डिटरमिन करना है कंसंट्रेशन KMnO4 का, तो कैसे करेंगे? तो titration में क्या करते हैं स्टूडेंट, लैब के अंदर एक ब्यूरेट होता है, ब्यूरेट के अंदर हम KMnO4 भरेंगे और पिपेट आउट करेंगे। किसको पिपेट आउट करेंगे? मोहर साल्ट को। कितना करेंगे? 20 ml। It may be 10 ml, वो डिपेंड करेगा कि आपको कैसी कंडीशंस या कैसा आपको टीचर वहां पे गाइडलाइंस दे रहे हैं। चलिए अब तो हम सबसे पहले क्या करेंगे student, Mohr salt pipette out करेंगे। मोहर साल्ट कितना लेंगे हम? अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो 20 ml आपने इसको क्या करना है, पिपेट आउट करना है। और इसकी अभी आपको मोलैरिटी आपको मैंने कितना बताया है, 1/10 मोलर। अब मुझे KMnO4 की मोलैरिटी को क्या करना है स्टूडेंट, कैलकुलेट करना है। मैं इसे मान लेता हूं M2, मुझे नहीं पता, मगर जो वॉल्यूम ऑफ KMnO4 है वो हम कहां से निकालेंगे स्टूडेंट, वो हमारे पास आ जाएगा जब हम titration करेंगे किसकी, मोहर साल्ट और KMnO4 की। तो आप लोगों ने लैब में भी क्या होगा, पिपेट लेते हैं, 50 ml की पिपेट होती है, उसमें आप KMnO4 को लेते हैं। titration फ्लास्क के अंदर हम क्या करते हैं, 20 ml pipette out करते हैं मोहर साल्ट को, और उसमें एक full test tube dilute sulphuric acid की डाल देते हैं और उसके बाद हम titration करते हैं। तो कितना KMnO4 burette से यूज होता है टू कंप्लीट the reaction, वो हमारा यहाँ पे वॉल्यूम आ जाता है V। इसी के लिए आप एक टेबल बनाते हैं, अगर आपको ध्यान हो, आपने इस तरह टेबल आपने अपनी क्लास वहां पे बनाया होगा, सीरियल नंबर डाल के 1 2 3 4, initial volume, final volume, volume to be use. ये जो V है यहाँ पे, ये हमारा V2 minus V1 होता है। मान लो आपने इनिशियल रीडिंग आपने 0 पे रीडिंग बनाई और वॉल्यूम आ गया 20, तो आपका जो कंप्लीट रीडिंग आएगी वॉल्यूम यूज हो क्या आ जाएगा 20 ml KMnO4। मैंने 5 लिया, यहाँ 25 और आपकी रीडिंग क्या आ गई 20। तो इस तरह आप अपने आप रीडिंग बना सकते हैं, 20 ml का डिफरेंस आ रहा है। तो सपोज करिए कि ये वॉल्यूम जो मेरा आया वो 20 ml आया है, वो रीडिंग के बाद आया। It may be 10, it may be 5, it may be 8, 9, 10, कुछ भी वैल्यू आ सकती है, डिपेंड करेगा कि आप एक्सपेरिमेंट में क्या कर रहे हैं। तो जो भी आएगा वो वॉल्यूम आप यहाँ पे रख लेंगे। अब मुझे निकालनी है KMnO4 की। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेशन के लिए आपको रिएक्शन आना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आपको रिएक्शन नहीं आती तब तक आप फार्मूले का इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्योंकि फार्मूला मैं क्या इंप्लीमेंट करने जा रहा हूं, M1 V1 upon N1 equal to M2 V2 upon N2। ये मान लो मैंने ले लिया मोहर साल्ट, और ये मेरा क्या है स्टूडेंट KMnO4। तो एक्चुअल में रिएक्शन में जो ये N1 और N2 है, ये नंबर ऑफ मोल्स हैं। कंप्लीट रिएक्शन जब होती है KMnO4 और मोहर साल्ट की, तो कितने मोल KMnO4 के इस्तेमाल हो रहे हैं, कितने मोहर साल्ट के इस्तेमाल हो रहे हैं, वो N1 और N2 की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं मैं आपको सिखा रहा हूं, ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं KMnO4 की। तो KMnO4 तुम्हें पता है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, या हम ये कहें कि एसिडिक मीडियम में जब रिएक्शन करते हैं तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। क्यों करता है? ये कन्वर्ट हो जाता है potassium sulphate, manganese sulphate plus H2O। अब यहाँ कितने पोटाशियम है? दो, दो मैंगनीज है, सल्फेट कितने हो गए? तीन, तीन मोल यहाँ क्या लगते हैं इसके सल्फेट वाटर, और प्लस क्या बनता है स्टूडेंट यहाँ पे 5 नेसेंट ऑक्सीजन। क्या बन जाता है? 5 nascent oxygen. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से देखना। 5 नेसेंट ऑक्सीजन बन गए साथ में, यहाँ लिख लेते हैं, वहां जगह कम थी, 5 नेसेंट ऑक्सीजन। और अब हमने लिया मोहर साल्ट। मोहर साल्ट का फार्मूला मैंने आपको बताया था अभी, मगर हम उसमें से केवल क्या लेंगे? Ferrous sulphate. आप लिखना चाहें तो पूरी रिएक्शन लिख सकते हैं, उतने ही मोल वहां पे इस्तेमाल हो जाएंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फेरस सल्फेट को जब हम सल्फ्यूरिक एसिड के साथ H2SO4 के साथ ट्रीट करते हैं in the presence of oxidising agent KMnO4, ये ऑक्सीजन इसने प्रोवाइड किया, तो क्या होता है बेटा, ये कन्वर्ट हो जाएगा फेरिक सल्फेट में, Fe2SO4 का थ्राइस प्लस क्या बन जाएगा, फेरस सल्फेट बन गया और प्लस H2O। अब इसको बैलेंस कर लेते हैं, 3 सल्फेट है मगर यहाँ पे तो 2 ही है, इसको 2 से मल्टीप्लाई किया, 2 सल्फेट और एक 3 और H2O water बन गया। अब ये रिएक्शन अपने आप में बैलेंस है। जब हमें दो रिएक्शंस को जोड़ना होता है तो आपको पता है, जैसे यहाँ पे 5 नेसेंट ऑक्सीजन है तो यहाँ पे भी क्या होने चाहिए, 5 नेसेंट ऑक्सीजन होने चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इस रिएक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से, तो कर दीजिए 5, और जब आप इन्हें जोड़ेंगे तो रिएक्शन क्या बनेगी, 2 KMnO4 plus 10 FeSO4 plus 3 यहाँ पे है, और जब आप इसे 5 से मल्टीप्लाई करेंगे 5 3 क्या हो जाएगा, 8, 8 H2SO4 gives, ये 5 नेसेंट ऑक्सीजन से 5 नेसेंट ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। यहाँ पोटाशियम सल्फेट है K2SO4 plus manganese sulphate MnSO4 plus यहाँ पे 5 मोलिक्यूल्स आ जाएंगे, 5 Fe2SO4 का थ्राइस प्लस 5 वाटर ये है, 3 यहाँ पे है, तो क्या हो जाएगा 8 H2O। तो ये आपकी कंप्लीट रिएक्शन आ जाएगी। अगर आप पूरा फार्मूला इस्तेमाल करेंगे मोहर साल्ट का, ammonium sulphate, ferrous sulphate, 6 H2O, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे फेरिक सल्फेट बनेगा प्लस यहाँ पे जैसे अमोनियम सल्फेट जितने हैं उनको 5 से मल्टीप्लाई अमोनियम सल्फेट बन जाएगा, और वाटर क्योंकि यहाँ पे 6 होगा तो टोटल 68 आ जाएंगे वहां पे।
तो वो भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी सी कैलकुलेशन वो हो जाएगी, मगर हमें उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें बस खाली ये देखना है यहाँ पे कितने मोल आ गए 2 और यहाँ पे कितने मोल आ गए 10। अभी आपने फार्मूला मेंशन किया था M1 V1 upon N1 equal to M2 V2 upon N2। अब M1 कितना है स्टूडेंट 1/10 और वॉल्यूम हमने अभी पिपेट आउट कितना किया 20। अब ये N1 क्या है, N1 Mohr salt 10, तो यहाँ पे 10 आ जाएगा। M2 हमें पता नहीं, ये कैलकुलेट करना है, वॉल्यूम मैंने क्या ले लिया V, और N2 की वैल्यू कितनी है यहाँ पे 2। तो जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे यहां से M2 की जो वैल्यू आएगी वो आपकी मोलैरिटी आ जाएगी KMnO4 की। वॉल्यूम क्या पुट करोगे, जैसे अगर आप 20 पुट करना चाहें, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, तो हमारी यही रीडिंग क्या हो जाएगी स्टूडेंट, ध्यान से देखिए, 2/10 इक्वल टू M2 मुझे पता नहीं, मान लो मैं इसे 20 ले लेता हूं, ये 2 ये 10, यानी कि जो मोलैरिटी है वो 2/100 यानी 1/50। तो जो KMnO4 की मोलैरिटी आएगी अगर 20 ml आपका आता है तो 1/50 मोलर आ जाएगा। तो ये आपकी मोलैरिटी आ गई। मगर हमें क्या कहा गया है कि स्ट्रेंथ निकालिए ग्राम पर लीटर में। तो स्ट्रेंथ का फार्मूला स्टूडेंट क्या होता है, आप सबको पता होगा स्ट्रेंथ क्या होता है, मोलैरिटी इनटू मोलिकुलर वेट। अब मोलैरिटी आपकी सपोज करिए आ गई 1/50 और मोलिकुलर वेट कितना होता है KMnO4 का 158। अब इसको आप सोल्व कर लीजिए तो अप्रोक्सीमेट 3 point something 12 ग्राम पर लीटर आपकी क्या आ जाएगी, आपका क्या आ जाएगा, स्ट्रेंथ आ जाएगा। तो यहां से आप बड़े आराम से स्ट्रेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहां से बड़े आराम से आपने स्ट्रेंथ निकाल लिया। ये तो दो एक्सपेरिमेंट है। अब इसी के साथ एक एक्सपेरिमेंट और है, उसको भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं डिटेल में आपको। यहां तक मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। अब एक दूसरा एक्सपेरिमेंट क्या है, ये तो मोहर साल्ट के साथ है। अब दूसरा एक्सपेरिमेंट है Oxalic acid के साथ। ये अगर Oxalic acid के साथ KMnO4 को ट्रीट करेंगे तो क्या होगा और उसकी रीडिंग कैसे करेंगे। तो सेम वही कॉन्सेप्ट है। अब सबसे पहले फार्मूला KMnO4 plus H2SO4। अब आपको मैं समझा चुका हूं तो हम डायरेक्ट फार्मूला लिख लेते हैं। तो क्या बन जाएगा, potassium sulphate manganese sulphate plus H2O और प्लस 5 नेसेंट ऑक्सीजन। अब Oxalic acid की बात करें तो Oxalic acid का फार्मूला क्या होता है, COOH COOH dot 2H2O। तो ये हमारा Oxalic acid का फार्मूला होता है। और कई बार स्टूडेंट, कई बच्चे इसको ऐसे लिखते हैं C2O4H2 2H2। कई बुक्स में आपको ऐसे मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, एक ही बात है। इसी को हम Oxalic acid बोलते हैं।
जब Oxalic acid के हम नेसेंट ऑक्सीजन के साथ ट्रीट करते हैं इसके, तो क्या बन जाता है स्टूडेंट, एक तो बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस क्या बन जाता है वाटर। कितने कार्बन डाइऑक्साइड बनेंगे, 2, और वाटर कितने बनेंगे, 2 यहां पड़े हैं और एक ये 3, तो 3 मोल्स क्या बन जाएंगे, वाटर के बन जाएंगे। अब मैं इन्हीं को अगर ऐड करता हूं, यहाँ पे 5 नेसेंट ऑक्सीजन, यहाँ पे एक ही है, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम 5 से, तो हमारी जो रिएक्शन आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, 2 KMnO4 plus 5 carboxylic oxalic acid plus यहाँ पे ये 5 नेसेंट ऑक्सीजन 5 कट जाएगा, 3 H2SO4 gives K2SO4 plus manganese sulphate plus 3 water molecule यहाँ पे है और यहाँ पे क्या होगा, 3 5 15, 15 3 18, 18 H2O plus 5 2 जा 10, 10 कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये आपकी कंप्लीट रिएक्शन आ गई। बस मैं आपको यहाँ ये बताना चाहूंगा कि KMnO4 के केस में जो हमने N2 की वैल्यू ले रहे हैं वो तो आएगी 2, और अगर Oxalic acid को ले लेंगे तो यहाँ पे N1 क्या हो जाएगा 5। बाकी सारा कॉन्सेप्ट वैसे ही रहेगा जो मोहर साल्ट का। मोहर साल्ट में हमने 2 और 10 लिया था, मगर KMnO4 के Oxalic acid के केस में आपका 2 और 5 आएगा। That is basic difference, और कोई डिफरेंस नहीं है, सारा कॉन्सेप्ट वही रहेगा। उसी तरह से आपने क्या करना है, Oxalic acid को पिपेट आउट करना है। यहाँ पे इसमें क्या ध्यान रखना पड़ेगा स्टूडेंट की Oxalic acid के केस में जब आप 20 ml pipette out करेंगे और उसमें एक test tube dilute sulphuric acid की डालेंगे तो उसके बाद आपको उसकी हीटिंग करनी पड़ेगी। हीटिंग कितनी करनी है, ये नहीं कि बहुत ज्यादा गर्म करना है, 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करना है to provide the activation energy to activate the reaction. उस रिएक्शन को एक्टिवेट करना पड़ता है। नॉर्मल कंडीशन पे क्या होता है, ये titration कंप्लीट नहीं हो पाती। अब हमें कैसे पता चलेगा 60 डिग्री टेम्परेचर हो गया? एक तो टेक्निक क्या है कि हम बीच में थर्मामीटर डाल दें, और एक क्या है कि मान लो थर्मामीटर अवेलेबल नहीं है तो आप उसे जब गर्म कर रहे हैं तो उसके देखेंगे कि हल्के हल्के जैसे ही वेपर्स आने शुरू हो जाएंगे Oxalic acid के अंदर, तो आपने उसको स्टॉप कर देना है। बहुत ज्यादा हीटिंग नहीं करनी, otherwise it will get convert into carbon dioxide and carbon monoxide, तो रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगी। तो बस ये छोटी सी बात का ध्यान रखना है। एक थर्ड टाइप के एक्सपेरिमेंट की हम बात करेंगे जिसमें हम बात करते हैं परसेंटेज प्योरिटी की। तो परसेंटेज प्योरिटी कैसे निकालते हैं बेटा, एक KMnO4 आपको दिया होगा, उसकी मोलैरिटी आपको पता है, उसकी मोलैरिटी आपको मान लो 0.1 मोलर KMnO4 आपको गिवन है। और जब आपने कैलकुलेशन की, titration किया, सब कुछ किया, और titration के बाद आपकी वैल्यू आ गई 0.09 molar KMnO4। मगर जब आप कैलकुलेशन कर रहे हैं तो आपका ये आ रहा है, एक्चुअल में ये है। तो कहेंगे परसेंटेज प्योरिटी कैसे निकालेंगे, तो एक तो आपका कैलकुलेट करके जो आया है अपॉन क्या करेंगे 0.1 इंटू 100। जैसे मान लो मैंने ये किया तो यहां पे मेरी वैल्यू क्या हो जाएगी 9/100 10 इंटू 100। तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, आपको पता ही है 90% यानी कि आपने एक्यूरेसी से काम किया है। तो परसेंटेज प्योरिटी के ऊपर जब क्वेश्चन आएगा तो इसका मतलब है कि आपको एक तो एक्चुअल पता है कि भाई इस टाइम इसकी स्ट्रेंथ ही आएगी, मगर आपने जो स्ट्रेंथ निकाली वो डिफरेंट आई है। तो जो आपकी स्ट्रेंथ आई है अपॉन एक्चुअल इंटू 100 कर दोगे तो परसेंटेज प्योरिटी से रिलेटेड मोलैरिटी के titration आप कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के थ्रू आप बड़े आराम से कैसे कैलकुलेशन करते हैं वो सारा कुछ सीख चुके होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि वाइवा वो का कौन कौन से ऐसे ऐसे वाइवा वो के कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार एग्जामिनर, एक्सटर्नल एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछता है रिलेटेड टू titration, वो सब मैं डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। Thank you, have a good day.